अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव को लेकर उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। पाँच नवंबर को मतदान होना है, आज चार नवंबर है। सबने अपनी पूरी ताकत लगा दी है। एक तरफ रिपब्लिकन उम्मीदवार Donald Trump हैं तो दूसरी तरफ है डेमोक्रेट उम्मीदवार kamala harris। आखिर दोनों में से कौन जीतेगा? मिलियन डॉलर क्वेश्चन यही है आज के वक्त में कि अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा। बस कुछ घंटे और अमेरिका के लोग अपना मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे और अमेरिका के लोग किस्मत इन दोनों की बैलेट बॉक्स में कैद कर देंगे। खैर, इन सब के बीच अगर भारत के नजरिए से देखा जाए तो kamala harris हो या फिर Donald Trump हो, भारत को आकर्षित करने के लिए, अमेरिका में रह रहे भारतीय मूल के लोगों को आकर्षित करने के लिए और अमेरिका में रह रहे हिंदुओं को आकर्षित करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं। kamala harris और Donald Trump, आखिर इन दोनों में से कौन कामयाब होगा भारतीय मूल के लोगों को अपनी तरफ खींचने में? ये सवाल भी बहुत बड़ा है, क्योंकि इस बार जितने भी सर्वे हुए हैं, हाल फिलहाल के तमाम सर्वे में किसी में kamala harris आगे हैं तो किसी में Donald Trump आगे हैं। सिर्फ एक परसेंट का फासला बताया जा रहा है इन दोनों के बीच लोकप्रियता के मामले में, और kamala harris बहुत ही मामूली अंतर से अभी सर्वे में आगे हैं। तो कुछ सर्वे ऐसे भी हैं जो बता रहे हैं कि Donald Trump पर लोगों का भरोसा बहुत ज्यादा है। चलिए भारतीयों की बात कर लें तो आखिर kamala harris और Donald Trump में वो कौन-कौन सी बातें हैं जो भारतीय मूल के लोगों को आकर्षित कर रही हैं, या फिर वो कौन-कौन सी बातें हैं जिनसे भारतीय मूल के लोग डर रहे हैं, या फिर भारत को थोड़ा सचेत होने की ज़रूरत है, उसकी चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात kamala harris की करते हैं। kamala harris जो कि भारतीय मूल की हैं, उनकी माँ भारत से ही थी और kamala harris को लेकर अमेरिका में रह रहे भारतीय मूल के लोगों में एक अलग ही तरह की संवेदना है। खासकर अगर महिलाओं की बात करें तो वो kamala harris से अपना एक जुड़ाव देख रही हैं। kamala harris की मां श्यामला गोपालन तमिलनाडु की हैं और पिता जमैका के हैं। अमेरिका में उनके माता-पिता की मुलाकात हुई थी, फिर दोनों ने शादी की। हालांकि दोनों बाद में अलग-अलग हो गए, तलाक ले लिया। बड़े होने पर kamala harris कई बार अपनी मां के साथ चेन्नई आ चुकी हैं, अपने नाना के घर पर। हाल ही में kamala harris ने अपने नाना और नानी के साथ एक तस्वीर भी साझा की थी। साथ ही kamala harris भारत से अपने जुड़ाव को बीच-बीच में याद करती रहती हैं। वो भारत के अपने दौरे का जिक्र भी करती रहती हैं। तो इस तरह से भारतीयों से खुद को जोड़कर बीच-बीच में kamala harris खुद को दिखाती रही हैं। भारतीय मूल की महिलाओं की बात की जाए तो एक बड़ी आबादी है भारतीय मूल की महिलाओं की जो kamala harris से खुद का जुड़ाव देखती हैं। उनका कहना है कि एक भारतीय मूल की महिला जो इस पद तक पहुंची और सबसे बड़े पद की रेस में है, उनकी उपलब्धियां यानी कि kamala harris की उपलब्धियां भारतीय महिलाओं के लिए भी प्रेरणा की तरह है। तो इस तरह से कमला से जुड़ाव भारतीय मूल के ये लोग देखते हैं और कहीं ना कहीं उनके मन में है कि kamala harris राष्ट्रपति बने तो अच्छा रहेगा। लेकिन kamala harris का राष्ट्रपति बनना जरूरी नहीं कि भारत के लिए भी कूटनीति और आर्थिक लिहाज से अच्छा हो।
कुछ लोगों का मानना है कि kamala harris का राष्ट्रपति बनना भारत के लिए समस्या वाला हो सकता है, क्योंकि उनके उपराष्ट्रपति उम्मीदवार टिम वॉल्स चीन के साथ उनके अच्छे संबंध हैं। हालांकि कुछ लोग ये भी मान रहे हैं कि अप्रवासन के मामलों पर kamala harris भारत के लिए सही साबित हो सकती हैं। उदाहरण के तौर पर एच वन बी वीजा को देखा जाए तो kamala harris की जो नीतियां हैं, उनकी जो सोच है, वो भारत के पक्ष वाली सोच है। भारत के आईटी सेक्टर को बड़ा बूम मिलेगा। पारंपरिक रूप से अमेरिका में डेमोक्रेटिक सरकारें एच वन बी अनुमोदन के लिए बेहतर रही हैं, जिनकी औसत स्वीकृति दर चौरानवे दशमलव छह फीसदी है। तो वहीं ट्रंप की बात कर लेते हैं। Donald Trump को लेकर भारत में एक अलग ही सोच है, खासकर जिस तरह के व्यक्तिगत संबंध Donald Trump और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हैं। नरेंद्र मोदी और ट्रंप एक साथ मिलकर पहले भी काम कर चुके हैं। जब इससे पहले राष्ट्रपति चुनाव हुआ था तो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे, उन्होंने Donald Trump के लिए प्रचार किया था। अब की बार ट्रंप सरकार का नारा भी दिया था। हालांकि उस चुनाव में ट्रंप हार गए थे, joe biden राष्ट्रपति बने थे। तो कई लोगों का यह भी मानना है कि अगर Donald Trump राष्ट्रपति बनते हैं तो इसका मतलब यही होगा कि जो पीएम मोदी का प्रशासन चाहेगा वहां उस तरह से फैसले हो सकेंगे, ऐसा कुछ लोगों का मानना है। 2020 के अमेरिकी चुनाव में हमने देखा था, अब की बार ट्रंप सरकार, ये नारा दिया था नरेंद्र मोदी ने। और इसके वैश्विक पहलू भी देखे जा रहे हैं। ट्रंप ने बार-बार कहा है कि वे फिर से चुने जाते हैं तो रूस यूक्रेन युद्ध को तुरंत रोक देंगे और उनका ये रुख भी भारत के लिए अच्छा कहा जाएगा। ट्रंप ने टैरिफ के मुद्दे पर भारत की आलोचना की है। ये एक ऐसा मुद्दा है जहां ट्रंप को लेकर भारत को थोड़ा चिंतित होने की जरूरत है, क्योंकि मई 2019 में उन्होंने भारत को टैरिफ किंग बताया था और भारत की अमेरिकी बाजार में प्राथमिकता से पहुंच को समाप्त कर दिया था उन्होंने। अमेरिकी सामानों को भारतीय बाजार तक समान पहुंच न देने का आरोप भी भारत पर लगाया था। इन सब के बावजूद Donald Trump को लेकर एक सॉफ्ट कॉर्नर है भारतीयों में और अमेरिका में रह रहे भारतीय मूल के लोगों में। उनका कहना है कि जब Donald Trump राष्ट्रपति बनते हैं तो व्यापार में और ज़्यादा तेज़ी मिलती है, उछाल मिलता है और इसका फायदा भी मिलता है भारतीयों को। तो अलग-अलग पॉइंट्स हैं, कुछ पॉइंट्स ट्रंप में ऐसे हैं जो भारतीय मूल के लोगों को आकर्षित कर रहे हैं, खासकर भारतीय मूल के पुरुष ट्रंप के प्रति ज़्यादा आकर्षित हैं, जबकि महिलाएं kamala harris के प्रति को ज़्यादा समर्थन देती दिख रही हैं। खैर, ये तो तमाम आकलन है, तमाम सर्वे रिपोर्ट्स हैं जो सामने आ रही हैं। अब बस इंतजार है वोटिंग का। नतीजे आते आते जनवरी हो जाएंगे, 20 जनवरी को नतीजे आ जाएंगे, लेकिन उससे पहले 5 नवंबर को मतदान होना है और इन दोनों की ही किस्मत जो है वो तय कर देगी अमेरिका की जनता।